जेहिन दोस्तो दोस्तो अक्सर एक सवाल पूछा जाता है कि तुम एक्स मुसलिम्स के वीडियो तो बहुत लाते हो डिवेट्स में लेकिन कोई भी ऐसा वीडियो नहीं लाते हैं जिसमें सनातन धर्म के उपर question raise किया गया हो तो आपकी वो जो नराजगी है वो मैं इस वीडि किये होए दोस्तो लेट्स स्टार्ट कि यह है जिए है कि बस्तो लिधे मैं आपकी बात माल लेता हूं कि बेद भी जेद हो सकता है कि वैसे बेद में चेद हो भी ना लेकिन मैं सही सही बोलाओं समीम भाई बदेहं ज्यादा चेद आपकी बॉरी-बोड़ी में हैं तो अगर आप च्द ही देखना पसंद करते है तो वेदों से पहले अपने पूरी बॉड़ी के छेद गिल लिजे कि प्रकृति ने अगर भगवान तो अब मानते नहीं है वैसे आपकी भासा से लग गया तो प्रकृति ने आपके पूरी बॉड़ी में चेद होगा लेकिन उनसे कहीं ज्यादा छेद खुद आपकी पूरी बॉड़ी में बनाया है प्रकृति ने अब हमारे ज्यादा अब अब उनको दिक्कत क्या है कि कुछ लोग सिर्फ छेद ही देखते हैं चुकि इसमें आपकी गलती नहीं है सर बिलकुल आपकी गलती नहीं है यह अपना-पना नेचर होता है सवराहिदा आपके जितने छेद हैं इसका क्या-क्या फाइदा है इसका क्या क्या-कंद की अफाइड़ाने के चाहसी आपने निकानने के काहां आते हैं कंछ गने मू अतने के काम आते हैं उसका कने के आताम एं सेलीम जी उसमें नंज कर आ k Dasneuj नीम पेंचապए ऐपने चेद कापनों करो लिए अपपना रिस dop या रिस पतों ने वे इसलिए ऊपने बश्य से जुड़ें तो आपके च्छेद में पंठिधेनों को से पने जिडेंग हो इसे क्या अफ़ रिप होतों नहीं पढ़ा है, यह सोदू विय्यां है, आपको पुछ नहीं आरे हैं, यह सिफात है, जैंगो सधर में भी लाइट है, यह समने हैं, जैंड को मुंद आंने हिए? नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, तो जब वेद पढ़ा नहीं तो मैं वेद पर आपसे बात करूँगा, नहीं, आपने खुछ स्विकार किया कि आपने वेद नहीं पढ़ा है, हो सकता है कि Facebook और WhatsApp University से आपने थोड़ा बहुत ग्यान अरजित कर लिया है, मैं यह नहीं कर आप से यह पूछना चाहता हूँ, कि आपने यह कहा कि सब में छेद है, आपने कहा वेन में में है, बाइबल में में है, आपने सब को टागेट करते हुए, यह कहा, कि भाई, सब में प्रॉब्लम है, आपने कह दिया, लेकिन अब सब की problem जानने के लिए, आपने deeply अध्यन किया है, अगर में अध्यन किया होता तो मैं आपको बताने आता कि इसमें ये फाइदे हैं और ये पाम है अगर जैसे आपने अपनी बोडी के सारे च्छेदों के बारे में विस्तार से रिसर्च की हुई है कि मेरे इस च्छेद का ये काम है मेरे इस च्छेद का ये काम है तो आपने अपनी बोडी के सारे च्छेद का अध्यान किया हुआ है आपको सब कुछ पता है तो जब आपको अगर आपको ये नहीं पता होता कि मुवाले च्छेद से हगना है कि बीचे वाले च्छेद से हगना है तो हमारा बासा अलग हो रहा है चुक्कि आपने यह हूज ही ऐसा किया हुआ है इसानों के बारे में नहीं पढ़ा है वो भी मैंने लोगों से ही जानकारी लिए विज्ञान से जानकारी लिए आप कि आपने आते ही कहा कि वेदों में चेद है कुरान में चेद है कि आपने कौन से टॉपिक में चेद आपको दिखा आपने कौन से टॉपिक में चेद बाया है वो चेद बताईए फिर मैं उसका आपको एंसर करूंगा णास्तिकों को कतल करने का हुकम है वेद के अंदर डिफरेंस बताईए रिफरेंस बताईए व कम सुना उन्हें पर नहीं नहीं वूट आप कि वेदों में नास्तिकों को मारने का आदेश है मैं आप से पूछना चाहता हूं कि कृप्या वो वेद बता ही कि हमारे चार वेद हैं चारों वेदों में कौन से वेद में यह बात लिखी हुई है कि वेदों में नास्तिकों मारने का आदेश है आप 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 वास्त भी कह रहे हैं आप पर आप सुने सुने बाते लाएके पैस कर रहे हैं तो आप आप आते हैं हमारे यहां वेदों में बहुत सारे चीजों की चिक्ट्सा पद्दती के बारे में लिखा हुआ है आप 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 आउर्वेदों में चिक्ट्सा याने कि आप आज के मौडर जो साइन्स नहीं था आज की तारी में जो मार्डन जो साइंस टेक्नोलोजी यूज हो रही है किसके पहले भी लोग थे उनका इलाज कैसे होता था तो हमारे आयूर्वेद के बहुत सारे प्रशंगों में बहुत सारी विमारीयों बहुत सारी और और किस तरह से कौन सी चीज पर क्या और आउसदी काम करती है कैसे करती है उसकी विधाओं को बताए गया उसके प्रारूप पुछा चाहता हूं आयुवेद का कुई यूज नहीं है अब आप कहारहे हो कि वेदों के पायद है आपको छोटा सा एक अर्गिमंट रहता हूं वेदों के साथ उपवेद जुड़े होते हैं गंदर वेद, आयुवेद, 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 अधनुवेद जीना चाहिए यह नहीं है कि भाया नास्टिकों की तरह आर्मे नवा भी की तरह है बहुत सम्मान से कह रहा हूं मुझे इसमे कोई डिकत नहीं है इसी तरह मेरा भी अपना एक प्रोफेशन साइन्स होता है ना आपका प्रोफेशन साइन्स है अब सुनीजिए आपको प्रभुद्ध वग्यानिकों के नाम बता रहा हूं और उनके वेदों के ओपर क्या टिपणी है वो बता रहा हूं एल्विंट शोडिंगर जिन्नोंने ड वेदान के बहुत बड़े प्रशन से करें हैं उनकी पुस्तक्ता नाम है माई वी उफ वर्ड पढ़ लीजिएगा इंटरनेट पे पीडियाफ आपको मिल जाएगी उनकी खुद की लिखी हुई किताब है आपको पता चल जाएगा कि वो वेदों के बारे में क्या कहते थे तो आपसे और मुझसे कहीं अधिक प्रबुद्ध विद्वान थे उसके बाद दूसरे आते हैं वर्णर हैजनबर्ग के बारे में पढ़ लीजिएगा आपको बहुत सारे अर्टिकल्स उनके बारे में मिल जाएंगे फिर आते हैं रोबर्ट जे ओपनहाइमर ने अपने ल जो काल सेगन है उन्होंने भी वेदों को सरहा है तो आपको क्या लगता है कि जो आप जैसे शौप कीपर है मैं आईटी सेल कुछ नहीं नहीं तो आपको क्या लगता है कि मतलब हमारे जादा ग्यान होगा या हमने जादा ग्यान होगा या हमने जादा ग्यान होगा या हमने प्राइस से सम्मानित वग्यानिकों के नाम बताईए जो आपने कहा है उसके बारे में आपको पता नहीं है तो क्यों कह रहे हो वह बात कहिए जो आपको बता हो यहां पुश्य पुषिक आयं बहा रूटरा हों कॉनु को मिलता है इस जो åt नांस्तिक होुण तो आपको यह प्रेणना कहां से मिलती है कि के मुल्यों की प्रेणना कहां से मिलती है आपको कौन सा गिरंट होता है आपका हमारे देश के संभीदान से ठीक है रूख के बहुत सारे सेक्शन मनुस मिलते से उठाए गए है नहीं अकीन आता सर्च कर लीजिए आगे बोलिए नहीं से उठाए हो यह बार तो इस चीज़ को एकसर कर लोगो तो को किया हमारी प्रेपेक्स में पहले तो आपने यह बोला कि वेदों में नास्तिकों को मारने की बात है ठीक है साली तो वह चीज़ आप दिखा नहीं पाए अब दूसरी चीज़ आप दूसरी चीज़ आप इस प्लेम पुड़ा है आपको बास नहीं प्र साप से कह रहे है कि आप आई पीची को मानते हैं आई पीची को मानना को हुआ है इस चीज़ को आई पीची को आप फॉलो कर रहे हैं इसके पहले इसके पहले जो आपके हमारे पुरवस्त है इसका मतलब आप ने जान लिया कि मझे चोरी नहीं करनी है मुझे लड़ाई जगला नहीं करना है, मुझे जूट नहीं बोलना है, मुझे किसी को नुकसान नहीं पहुचाना है, तो क्या मैं ये बान के चनू कि जब IPC नहीं थी, यानि कि जब हमारे Constitution नहीं था, तो उससे पहले जो आपके पुर्वस्त है, वो इंसावी कामों में लिप्त थी? जी, सुन ये मुझे बात, अब इस बात का जवाब मैं दूना, आपको दो मिनट के लिए चुप होना पड़ेगा, मैं तो आपकी दस-दस मिनट सुनूगा, आप तो एक मिनट सुनना पड़ेगा, मैं अपनी 200 स्ट्रीम के अंदर ये बात कह चुका हूँ, कि ये जितने भी धरम, गरंट हैं, ये जिस समय बने थे, उस समय इंसान की बहतराई के लिए बने थे, और वाके में उस वक्त इनसान को बहतराई मिलती थी, इनको पढ़के बहुत सी बास्तों का पता लगता था कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन अब इनसान इतना डेवलफ हो चुका है कि उसको गरंट पढ़ने की जुरूरत नहीं है, उसको पता होता है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो यह बताईए मुझे कि आज इन करने करने को और क्या मतलब है और क्या है वाने कवाशम का पता है? मैं जो पूस्ता जा रहा हूं उसको बस answer करते जाएगा, कि मतलब आज से जितना भी पेले जो धार में गरंथ लिखे गए, उससे पहले ये बताया गया, कि धार में गरंथों में लिखा हुआ चोरी नहीं करना है, जूट नहीं बोलना है, किसी पो नुक्सान नहीं पहुंचा पढ़ाई लिखाई करना है अध्यान करना है पढ़ते लिखते रहना है तो जब आज से पहले यानि कि जो आज आप IPC के अंतरगग जो चीज समझ रहे हैं जब यही चीज आज से हजारों साल पहले जब आपको उन गरंतों ने बता दिया है कि आपको ऐसे जीवन जीना है जब हमारे रहे ठीक है उन्हों ने हमको पाइदा कर दिया अब तो हम पाइदा हो गाए हैं अब तो हम भाई पुरने लगे हैं तो अब हम अपने बाप दादाओं को अपना बाप दादा नहीं कहेंगे अब उनको अपना पुरवज नहीं कहेंगे अब हम यह नहीं कहेंगे कि सलीम खान के बापा जी का नाम अहमद खान था हम यहां कि बात का सिर्फ एंसर कर रहा हूं उसी तरह से मैं आपकी बात का एंसर कर रहा हूं कि यह कहां पर रिखा हुआ है कि हम एहसान फरमोस हो जाएं यानि कि जिन धार्मिक चीजों से या जिन थार्मिक रंत का हुआ आप कुछ रहे से को सर्थ नहीं पहले है . मेरी बात सुनें अभी आग जलवाओंगे मैं आपसे मैं आपसे आग जलवाओंगे बीच में मत काटिए जंगल में पट्जा है माचिस्तान को पट्टर नहीं पड़े अरे भाई रुक जाये मैं से रगणवाता हो ना पत्तर अभी रगड़ेंगे दर्शकों यह हमसे पूछ रहे थे कि गरंतों के फायदे बताओ मानव जीवन में उनकी उप्योगिता बताओ और अभी इन्होंने खुद ही अपने मूँ से इस्विकार किया है कि उन धार में गरंतों के मात्व थे उनसे तकालिन मानव शमाद जो था वो उनसे प्रभावित होता था और उसमें नहीत बातों का है तो अभी किया है तो अब यह इस चीज चीज को पूछने कारी नहीं रहे गये कि दार्म में गरंतों के फायदे बताओ कि इन्होंने खुद ही बत दिया है चलता हो ना आपने झो एक धरनी रहा है हुआ लीइक शेतना सॉमसरी गतंद मत अब मैं आज आज बोलना चाहिए, अरे आज भी तो उप्योड यह तक भूलना है, अब मैं आख कहा कि मैंने 200 इस्ट्रीम में कहा है, कि कुरान भी इस वक्त फाइदे बन था, मुझे उससे मतलम नहीं सर्व, मैं कुरान पर बात नहीं कर रहा हूं, अभी आपने वेदो की बा कीजिए, बीच में टोकाटाकी मत कीजिए, आपने बात रखने का, तत्ति बोलना आज फाइदेवन्द है कि नहीं है, आज के समय में, आपने अभी कहा, मैं उसी चीज को एक्स्प्रेन कर रहा हूं, इन्होंने खुद ही कहा है, इन्होंने अभी खुद ही कहा है, कि भाईय आप पहले जैसे इन्होंने खुद कहा, कि भाई आप आई-पी-सी से मैंने सीखा है, कि भाईया, हमको जूट नहीं बोलना है, हमको सच बोलना है, चोरी नहीं करनी है, ठीक है, मैं कह रहा हूं कि मुझे ये चीज आज आपने आई-पी-सी से सीखा है, और मुझे ये चीज समय उप्योगी था और चोड़ी ना करना आज भी उप्योगी है तो फिर ये बैक्ति कौन सा फायदा ढूट रहा है जबकि फायदे इन्होंने खुदी पता दिये आपको प्रश्म करना इक उत्तर देना यह बताए पहले आप मुझे सवाल करें मैं एक मिनिट के अंदर जवा होगा आपके जीवन का सबसे कीमती समय वो पूजा प्रार्थना नमाज रोजे में बरबाद नहीं होगा आप धार्मिक परपरंडों के अंदर पढ़के इंदू-मुसलिम करके भाई-भाई को नहीं मार होगे यह इससे बड़े और क्या फायदेश यह मिनिट भी नहीं हु तो मैं पब में जाओंगा की नहीं वह आपकी इच्छा है ठीक है तो इसी तरह से यह हमारे धरम में भी धर में हमारे पास यह इक्षा निहित होती है कि मैं मंदिर जाओंगा की नहीं जाओंगा मैं यग्य करूंगा की नहीं करूंगा यह हमारी स्वैक्षिक इक्षा पर न करता हूं मैं आपको चैलेंज करता हूं आपकी पूरी नास्तिक को चैलेंज करता हूं कि वेदों में हमारे किसी भी धर्मसास्त्र में सिर्फ एक लाइन यह दिखा दो कि जहां पर यह लिखा हो कि यह काम नहीं करो तो मैं तुम्हारा सरकलम कर दूंगा तो को इन्होंने कहा क कि अगर हम धार्मिक रहेंगे तो धर्म गरंतों में लिखे हुए कारियों को करना पड़ेगा तो हमारा पैसा वेस्ट हो जाएगा इन से जब मैंने यह पूछा कि क्या मैं नास्तिक होते हुए मैं पब वगरे में जा सकता हूं तो इन्हों ने कहा कि कोई जरूरी थोड़ी कि अगर जाओगे तो वहां आपको बेने फिट मिला अचा पब में क्या बैने फिट मिला दारू पीएंगे लगे लगे यह बनेफिट है खाहेंगे पीएंगे मनुरंजन होगा अचा यहां जा परिवास होती दान संगती करन देव पूजा कि भालोगेंगे वि cani जारू आएगे तो प्रव जानालएएंगे वरी सिर्सञीर अंगती का अचांति में बांकॉप है यह जोवा है फंट करने ने गारा कि वहां हम भालू में जाने जार clown है चाहां प्रेक्टिकल किया नहीं है क्या प्रेक्टिकल किया प्रेक्टिकल ग्यान ही तो साइंस होता है प्रेक्टिकल ग्यान कोई तो साइंस किया प्रेक्टिकल किया कि आपने जो हमारे ग्रंतों के अंदर लिखा हुआ है कि इस तरह से प्राप्त होगा उसको हमने उस तरह से प्राप्त करने की कोशिश की हमें नहीं पता चला एहसास तक भी लिवां नहीं प्रेक्टिकल कर दिया उस तरीके से वह यार इतना जूटी हो बोलते हो आप क्या जूट है बताईए थे जूट है आपने पहले कहा कि मैंने वेत वग्रे कुछ पड़ा नहीं फिर केरव हमने जैसे बताए इस प्राप्तिकल कर दिया नकाल लुए तो निकाल लो अपने मैं मुसलमान मजभ़़ से निकलावा ओं तो मैंने प्राण पड़ा है वह दर का नास्तिक्ता के फाइदे बताए थे तो अब मैं नास्तिक्ता के नुकसान आपको बता रहा हूं आप उसको कट करिएगा नास्तिकों के कोई नैतिक मुल्य नहीं होता ठीक है इनके पास माज बहन बीबी में माज बाइन बीबी में अंतर करने कि लिए कोई नहीं होता is नो बन करेंगे पहले आपने नास्तिक्ता के फाइदे बताए माज नुक्सान बता रहा हूं तो क्य रहा हूं अरे आप गलत बोलोगे तो मुझे टोख ना पुरे जाना करेंगे अगर आपको सुनना नहीं है तो जा सकते हैं और अगर सुनना है तो अराम से सुनिए आपने कहा कि नास्तिकता के जो है यह फला फला फायदे है मैं आपको बता रहा हूँ कि नास्तिकता के घंटा कोई फायदे नहीं है बलकि नास्तिक आदमी जो होता है वस लक्षंद होता है उसके पास कोई भी नैतिक मुल्य नहीं होता मैंने ऐसे बहुत सारे नास्तिकों को जो ये कहते हैं कि हम किसी के साथ भी संबंद बना सकते हैं, चाहे माँ हो, बेहन हो, बेटी हो, कोई भी हो, हम किसी के साथ भी संबंद स्थापित कर सकते हैं, जबकि धर्म हमें ये सिखाता है कि हम किसके साथ संबंद स्थापित कर सकते हैं और किसके साथ संबंद स्थापित कर सकते हैं यानि कि धर्म ही वो पक्ष है जो यह सिखाता है कि कौन मां है कौन बहन है कौन बेटी है कौन बीबी है क्योंकि धर्मसास्त्रों के आधार पर यह निश्चित किया गया है कि कौन किसका क्या लगता है रिस्ते जो निर्दित किये गये हैं वो धर्मसास्त्रों के अ तो माक को माक क्यों कहते हैं वह कहां ड इफेंट किया गया सिधाल की बात कर रहे थे ना कि भई धर्म जो है वह आज की आपके अंदर किस बात की चीज़े रहेंगे बताएं नैतिकता बहुत important होती है सर किसी भी चीज़ को करने के लिए यानि कि हम जिस चीज़ को मानते हैं तो हमें रिस्तों का महत्तों भी आना चाहिए हमें अपने लोगों की आपके नास्ती कम्यूटे का एक व्यक्ति है जिसका नाम है नटाज उसका नाम क्या है जरुबता ना अर्बिन नवावी में कुछ दिन पहले ट्विट किया था ठीक है और वो ट्विट अभी मैं आपको शेयर भी करना चाहता हूं तो आप ये चले गए क्या ये चले क्यों गए बाई तो दुस्तों आपने ये वीडियो देखा और इस पूरे वीडियो में जो निश्कर्स जो कंक्लूजन निकल के आता है वो मैं आपके सामने लेके आऊंगा थोड़ा सा पेसेंस रखिए तो उन्हों नहीं देखा तो ये एक पॉइंट था दूसरा था कि उसके बाद इन्हों ने एक्स्प्लेनेशन करा कि वेदों के क्या फाइदे हैं तो उसमें जो मुझे समझ में आया वो समझ में आया कि जो धर्म के जो लक्षन है धर्म की जो डेफिनेशन है वो यहां पर बताई गई ठीक है ध्रिती क्षमा दमोरस्तिय सोचम इंद्री निर्गेहम इसका मतलब यही है कि हमें क्षमा सील होना चाहिए हमें हमेशा मनन चिंतर करना चाहिए ज्यान पाना चाहिए हमें कभी जूट नहीं बोलना चाहिए हमें जो है वो किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए हमें कभी क्रोध नहीं करना चाहिए तो यह कुछ दस धर्म के लक्षन जो है बताएगे थे मनुसमरिती में तो धर्म की डेफिनेशन जो है वो सिर्फ एक ही सास्तर में मिलती है पूरे विश्व में जो बोलते हैं धरम धरम ये तुम्हारा धरम मेरा धरम धरम दो नहीं होते हैं धरम एक होता है वो होता है मानवता का धरम और मानवता के धरम की जो डेफिनेशन है वो मनुसमरीती में लिखी हुई है तो मैं उस चीज से एग्रीवी करता हूँ कि बहुत बढ़िया चीज है ज वह बहुत अच्छी चीज है उस इस लोक में भी एक ऐसा मैसेज जाता है कि एक सत्य है लेकिन जो विप्रा बहुदा बधनते मतलब जो लोग हैं वो उसे अलग अलग नामों से पूझते हैं यहां पर जो मुसलिम्स हैं उनकी जो डाउट है वो क्लियर हो सकता है वो बोलते है कि अगर हिंदू अपने किसी भगवान को पूझ रहा है ठीक है एक सत्य है लेकिन विप्रा बहुदा बधनते भी तो है एक कम सत्य विप्रा बहुदा बधनते को आप मुसलमानों भूल जाते हो यह थोड़ा सा याद रखो आप इस चीज़ को दिमाग में रखो किसी के पच्चे नहीं होते थे तो वो उनको बेट जाता था थे कि और बोलते उनको तो उनकी जो पर अमने अब रखे होते हैं आज पूचता है क्योंकि मैं कोर बिलेज से आता हूं तो में आपको सारी चीज होने के फाइदे हैं कि आपको टेंचन नहीं बोपने टाइम वेस्ट नहीं करना है आप मंदिर नहीं जाने में टाइम वेस्ट नहीं करोगे, आप भगवान की पूजा करने में टाइम वेस्ट नहीं करोगे, लेकिन जो नास्तिक है, ये सामने देखो ट्वीट आपके सामने है, ये है नास्तिकों का सोच, ये नास्तिकों की सोच है, मैं नहीं चाहता कि कोई पर कोई भी रिस्टिक्शन नहीं है मैं कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूं यह चीज आप बिल्कुल ध्यान में रख लीजिए यह रियल फैक्ट है कि एक मैं आपको घटना सुनाना चाहूंगा कि कश्मीर में एक अभी रिसेंट हुआ था जब यह रोजे चल रहे थे तो वहां पर कोई रेडी थी बहार उसको बुला चाही पी ले तो उसने बुला रोजे हैं तो मैं चाहे तो पीलूँगा लेकिन यहां नहीं पी सकता हूं यहां पर कोई बूलता नहीं है बाई कुछ भी आप अगर फास्ट भी रख रहे हो तो आपको कोई कुछ रिस्टिक्शन नही है नास्तिकों का प्रॉब्लम यह एक और भी है मान लोगो जैसे ब्रत रखता तो उसके फायद होते हैं ठीक है अपने पेट के लिए अपने लब आप सोचते हो कि एक दिन मैं रेस्ट दूँगा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को तो नास्तिकों अरे तुने ब्रत रख इन्दिर में जाते हो आपके अंदर एक इंसान के प्रती प्रती एक अच्छा भाव आता है तक है जाओ न जाओ आपके अपनी इच्छा है वैसे कहते हैं من के अंदर एंदर को मतल्गा मन अंदर मन के अंदर तो देफिनेशन भी भाइसा बहुत क्लियर है मन के अंदर इस नॉट आउटसाइड इस मन के अंदर तो हमारे में तो ऐसा भी है कि हम यहां भी बैठे होते हैं मंदिर है हर जगा मंदिर है को रिस्टिक्शन नहीं है यह बहुत अची चीज लगी नास्तिक का मतलब है वो मानता ही यहां पर पाला हुआ है आप भी मानते होंगे आप भी मानते होंगे के जल देवता है, आप भी मानते होंगे अगनी देव है, आप भी मानते होंगे सूर्य देव है, धर्ती देव है, हमसे बड़े हैं ना, आप धर्ती को कुछ कर सकते हो, आप धर्ती से बड़े हो, यह भगवान नहीं है क्या, ग्रेविटेशनल फोर्स है से और आप भी आपको भी वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जुरूर कीजिए शेर जुरूर कीजिए ऐसे वीडियो लेके आता रहूंगा इसका लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है आप इसको पूरा देख सकते है सनातन समिक्षा चैनल पे और इसे के साथ दोस्तों वीडियो समाप्त करता हूं मिलूगा नेक्स्ट वीडियो में जैहिंद वंदे मातरम